Hello friends, welcome to my channel Jio Jeevan. आप सभी का मेरे चैनल Jio Jeevan पर हार्दिक स्वागत है। महिलाओं की पीठ पर छिपकली के गिरने का क्या मतलब होता है और यदि गलती से गिर भी जाए तो इसके अशुभ प्रभावों से बचने के लिए आप किन उपायों को कर सकते हैं। जी हाँ, आज का वीडियो बहुत ही खास है। अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब न किया हो तो इसे अभी सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। दोस्तों, पौराणिक शास्त्रों एवं धार्मिक ग्रंथों में कई ऐसे संकेतों के बारे में बताया गया है जिसके द्वारा हम अपने भविष्य में होने वाली शुभ और अशुभ घटनाओं के बारे में पहले से ही जान सकते हैं। पशु पक्षी और कई जीव जंतु अपने कुछ क्रियाकलापों द्वारा भविष्य में होने वाली शुभ और अशुभ घटनाओं से हमें अवगत कराते रहते हैं। इन्हीं जीव जंतुओं में एक है छिपकली। जी हाँ, सभी घरों में समान रूप से पाई जाने वाली छिपकली भविष्य में होने वाली कई घटनाओं से हमें संकेत द्वारा अवगत कराती रहती है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को महिलाओं की पीठ पर छिपकली के गिरने का मतलब बताऊंगी। तो आइए जानते हैं कि यदि किसी महिला की पीठ पर छिपकली गिरती है तो इसका क्या मतलब होता है। दोस्तों, शकुन शास्त्र के अनुसार यदि किसी महिला के पीठ के बाएं भाग पर छिपकली गिरती है तो यह अत्यंत शुभ संकेत माना जाता है। ऐसा माना जाता है कि निकट भविष्य में आपको कोई खुशी की खबर प्राप्त हो सकती है। साथ ही साथ आने वाले दिनों में आपके जीवन में सुख, समृद्धि और शांति में बढ़ोतरी हो सकती है। दोस्तों, यदि किसी महिला के पीठ के बाएं भाग पर छिपकली गिरती है तो जल्द ही आपको मान सम्मान की प्राप्ति भी हो सकती है। दोस्तों, शकुन शास्त्र के अनुसार यदि किसी महिला के पीठ के मध्य भाग पर यानी कि बीचों बीच छिपकली गिरती है तो यह अच्छा नहीं माना जाता। ऐसा माना जाता है कि निकट भविष्य में आपको घर में अथवा पारिवारिक सदस्यों के बीच मनमुटाव का सामना करना पड़ सकता है। साथ ही साथ अकारण वाद विवाद की स्थिति भी बनने वाली है। दोस्तों, यदि किसी स्त्री के पीठ के बीचों बीच छिपकली गिरती है तो इसे धन हानि का भी सूचक माना गया है। दोस्तों, शकुन शास्त्र के अनुसार यदि किसी महिला के पीठ के दाहिने भाग पर छिपकली गिरती है तो इसे अच्छा नहीं माना जाता। ऐसा माना जाता है कि निकट भविष्य में आपको किसी न किसी प्रकार की शारीरिक अथवा मानसिक समस्या का सामना करना पड़ सकता है। इसके साथ ही साथ आपको कोई न कोई छोटी बीमारी भी परेशान करने वाली है। दोस्तों, यदि किसी महिला के पीठ के दाहिने भाग पर छिपकली गिरती है तो निकट भविष्य में आपको किसी अशुभ समाचार की प्राप्ति भी हो सकती है। दोस्तों, आइए जानते हैं कि छिपकली के गिरने के अशुभ प्रभाव से बचने के लिए आप किन उपायों को कर सकते हैं। दोस्तों, यदि कभी भी छिपकली आपके किसी भी अंग पर गिरती है तो सर्वप्रथम आप वस्त्रों को अवश्य बदलें। इसके बाद आप स्नान कर लें और हो सके तो आप भगवान शिव का दर्शन अवश्य करें। हो सके तो आप अपने इष्ट देव का ध्यान करते हुए रक्षा मंत्रों का जाप भी कर सकते हैं। इसके अतिरिक्त आप नमक से खुद को पाँच, सात या ग्यारह बार वार करके नमक को बाहर फेंक सकते हैं। दोस्तों, आप उचित दान दक्षिणा भी कर सकते हैं। दोस्तों, आए जानते हैं विज्ञान के अनुसार मनुष्य के अंगों पर छिपकली के गिरने का क्या मतलब होता है। विज्ञान के अनुसार मनुष्य के अंगों पर छिपकली का गिरना एक आम प्रक्रिया के अंतर्गत माना गया है, परंतु यदि वैज्ञानिक दृष्टिकोण की बात करें तो छिपकली एक जहरीला जीव माना गया है और यह जब किसी के शरीर पर गिरती है तो अपने शरीर से चिपचिपा पदार्थ छोड़ती है, जो कि मनुष्य के आँख, नाक और मुंह में जाने पर व्यक्ति को किसी भी प्रकार का नुकसान पहुंचा सकती है। तो हो सके तो छिपकली से दूर रहने का प्रयास अवश्य करना चाहिए। कारण कुछ भी हो, सभी की अपनी अलग अलग मान्यताएं मानी गई हैं। विज्ञान की माने तो मनुष्य के अंगों पर छिपकली का गिरना एक आम प्रक्रिया के अंतर्गत माना गया है, परंतु यदि शास्त्रों की माने तो छिपकली के क्रियाकलाप कई गूढ़ रहस्य छिपाए हुए हैं, जो मनुष्य को भविष्य में होने वाली शुभ और अशुभ घटनाओं से अवगत कराते रहते हैं। दोस्तों, आशा करती हूँ कि आज की दी गई जानकारियाँ आपको बहुत अच्छी लगी होंगी। अगर आज का वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो कृपया मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।